हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों आप सभी को पता है LL.M entrance examination conduct होने वाला है, वो भी यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का सबसे पहले एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जा रहा है। साथियों उसी को ध्यान में रखते हुए आज हम आप लोगों के लिए JURISPRUDENCE का वन लाइनर सीरीज़ लेकर के आ रहे हैं। किस चीज़ का साथियों? तो JURISPRUDENCE का वन लाइनर सीरीज़ लेकर के आ रहे हैं, जो कि आपके जुडिशरी एग्जामिनेशन के लिए तो इंपॉर्टेंट होता है, साथ ही साथ ये आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए भी रेलिवेंट होता है। तो साथियों ये जो आज मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ, ये पार्ट थर्ड मैं लेकर के आ रहा हूँ JURISPRUDENCE का। JURISPRUDENCE का ऑलरेडी मैंने काफ़ी पार्ट्स अपने इसी यूट्यूब चैनल पे करा दिया है। अगर आपने नहीं वॉच किया है तो साथियों आप LL.M ENTRANCE EXAMINATION के प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर का पेपर भी मिल जाएगा और साथ-साथ एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो भी स्ट्रेटजी रहती है, उन सभी चीज़ों के बारे में आपको वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। साथियों आज यहाँ पे जो भी चीज़ मैं लेकर के आ रहा हूँ ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट चीज़ मैं लेकर के आ रहा हूँ। और इसमें हम बात क्या करेंगे, आज हम बात करेंगे विधि के स्रोत के बारे में कि सोर्सेस ऑफ लॉ क्या रहा है। जब हम कभी भी लॉ को पढ़ते हैं तो जान, जाहिर सी बात है हम लोग सोर्सेस को देखना चाहते हैं। हम हिस्ट्री भी पढ़ते हैं तो हिस्ट्री के सोर्सेस को देखना चाहते हैं। हम कोई भी चीज़ अगर एनालिसिस करते हैं तो हम सोचते हैं सबसे पहले उसका ओरिजिन हमको पता चल जाए, हमें उसका सोर्स पता चल जाए कि हाँ ये कहाँ से इसका उद्भव हुआ है, कहाँ से इसका विकास हुआ है, तो हमें पढ़ने में और हमें मज़ा आता है और वो चीज़ें और आसानी से हमें समझ में आती है। तो फर्स्ट यहाँ पे जो वन लाइनर आपका कह रहा है कि विधि के स्रोत का मूल आधार मानव स्वभाव में ही अंतर्निहित है। और ये बात किसने कहा है साथियों? तो ये बात जो हमारे जूरिस्ट हैं, और ये जूरिस्ट कौन है? तो ये डेल वेकियो साहब के द्वारा इस प्रकार की बातें कही गई हैं। नेक्स्ट कह रहा है विधि स्रोत ऐसे द्वार है, ऐसे द्वारा है जिसके माध्यम से नए स्रोत विधि में प्रवेश करके कानून का रूप ग्रहण कर लेते हैं। और ये बात कौन कह रहा है? ये बात सामंड महोदय के द्वारा कहा जा रहा है कि विधि एक ऐसा सोर्स है जिसके द्वारा नए भी विधि क्या करते हैं, इसी के रास्ते क्या करते हैं, अपना नया रूप ग्रहण कर लेते हैं। और ये बात हमको कोई और नहीं बल्कि JURISPRUDENCE के प्रणेता सामंड साहब के द्वारा ये बातें कही जा रही हैं। आगे देखिए कह रहा है रूढ़ियों और प्रथाओं को विधि का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत माना गया है। किसको साथियों? अगर हम रूढ़ियों को देखते हैं और प्रथाओं को, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के साथ भी आप इसको रिलेट कर सकते हैं। वहाँ पे भी रूढ़ियों को, प्रथाओं को क्या माना गया है, एज अ लॉ के रूप में ट्रीट किया गया है। कह रहा है ऐतिहासिक शाखा के समर्थकों ने इसको क्या बताया है, सबसे महत्वपूर्ण स्रोत बताया है। तो किसको बताया है? तो ऐतिहासिक शाखा के समर्थकों ने बताया है कि जो रूढ़ी होता है और जो प्रथा होता है ये भी एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट में कह रहा है कि दार्शनिक विधिवेत्ता के अनुसार विधि का मुख्य स्रोत है। तो विधि का मुख्य स्रोत क्या है साथियों? तो विधि का मुख्य स्रोत होता है मानव तर्क बुद्धि पे आधारित होता है। जो मानव होता है वो तर्क देता है, रीजनिंग देता है, किसी भी चीज़ को करने से पहले वो तर्क देने लगता है, रीजनिंग देने लगता है। तो वही कह रहा है जो दार्शनिक विधिवेत्ता हैं उन्होंने बताया है कि विधि क्या है, एक मानव तर्क बुद्धि के ऊपर आधारित होता है। नेक्स्ट कह रहा है समाजशास्त्रीय विधिवेत्ता के अनुसार विधि का विधि की उत्पत्ति का कारण क्या है? तो विधि की उत्पत्ति का कारण साथियों क्या है? तो विधि की उत्पत्ति का कारण है राजनीति है, समाज है, आर्थिकी एवं धर्म का तत्व है। यही सभी चारों चीज़ों को मिला करके हमारा क्या होता है, इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर के रूढ़ी हमारा उत्पन्न होता है। अब विधि के स्रोत के अगर हम बारे में बात करेंगे कि विधि का कौन-कौन सा स्रोत है, तो साथियों हम जो विधि को अडॉप्ट करते हैं, जो लॉ को हम अडॉप्ट करते हैं, वो कहाँ से अडॉप्ट करते हैं? तो वो रूढ़ी से। रूढ़ी का मतलब होता है प्रथा से हम अडॉप्ट करते हैं। न्यायिक एवं पूर्व निर्णय से इसको हम क्या करते हैं, न्यायिक के जो पूर्व डिसीजंस दिए गए हैं, जो कि कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा जो भी निर्णय दिए जाते हैं, जो भी डिसीजंस पारित कर दिए जाते हैं, उसको भी हम क्या मानते हैं, उसको भी हम बाइंडिंग सोर्सेस के तौर पे लेते हैं और उसको भी हम न्यायिक निर्णय और उसको भी डिसीजन के तौर पे हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं और मानते हैं ये भी एज अ लॉ के रूप में काम करता है, जिसको हम obiter dicta and ratio decidendi के अंतर्गत रखते हैं। आगे कह रहा है साथियों कि विधायन, विधायन जो होता है क्या होता है, ये एक प्रकार का न्याय निर्णय होता है विधायन की अगर हम बात करते हैं तो। नेक्स्ट कह रहा है साथियों यहाँ पे कि सामान्य विधि के स्रोत का विभाजन औपचारिक स्रोत एवं तात्विक स्रोत के रूप में किया है। किसने किया है साथियों? तो ये सामान्य महोदय हैं। सामान्य महोदय ने विधि के स्रोत का विभाजन जो किया है औपचारिक स्रोत एवं तात्विक स्रोत दोनों के रूप में किया है। तो ये चीज़ों को आप लोगों ने ऑब्जर्व कर लिया और आप ये देख भी सकते हैं, जब ये पीसीएस एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है तो आपके LL.M ENTRANCE EXAMINATION में डेफिनेटली पूछा जा सकता है, क्योंकि आपका ये सिलेबस होता है। अब हम बात करेंगे साथियों रूढ़ी की। रूढ़ी के अंतर्गत कस्टम्स, जिसको हम लोग रूढ़ी भी कहते हैं, हिंदी में रूढ़ी कहते हैं, इंग्लिश में कस्टम्स कहते हैं। अब कस्टम्स के बारे में किस किस जूरिस्ट ने कौन कौन से अपने ओपिनियंस को फ्रेम किए हैं, इन सभी ओपिनियंस को यहाँ पे हम एनालिसिस करते हुए चलेंगे, आपको एक एक चीज़ों के बारे में बताते हुए चलेंगे। तो साथियों यहाँ पे देखिए, फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। कह रहा है सामान्य परिस्थितियों में मानव आचरण को कहा जाता था, जो मानव का आचरण होता था उसी आचरण को हम क्या कहते थे, उसी आचरण को हम रूढ़ी का नाम दे देते थे कि हाँ ये इस प्रकार से किया जा रहा है, तो ये बहुत ही रूढ़िवादी प्रकार के व्यक्ति हैं, रूढ़ी रूढ़िवादी किस्म के ये व्यक्ति हैं, तो इसीलिए रूढ़ी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं, कह रहा है कि हिंदू विधि की अधिकांश व्यवस्था आधारित है, तो किस पर आधारित है, तो रूढ़ियों पर। जब हम हिंदू की रीति रिवाज की बात करते हैं साथियों, अब हम इसको कोरिलेट अगर करना चाहेंगे तो लिंक विथ और रीड विथ इसको कहाँ से करेंगे, तो हिंदू मैरिज एक्ट की हम बात करते हैं। साथियों जब हम हिंदू मैरिज एक्ट को देखते हैं तो वहाँ पे तमाम तरह के हमको रूढ़ियों को देखने के लिए मिलता है, तमाम तरह के प्रथाओं को देखने के लिए मिलता है, और वो किसके अंतर्गत, तो हिंदू विधि के अंतर्गत बात कर रहा है। अगर हम हिंदू लॉ की ही स्पेसिफिकली बात करते हैं तो उसमें अधिकांश व्यवस्थाएं किस पे आधारित होती हैं, रूढ़ियों पर आधारित होती हैं, प्रथा पे आधारित होती हैं। जो प्रथा तमाम सौ सालों से चली आ रही हैं, पचास सौ सालों से चली आ रही हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको रूढ़ी के अंतर्गत कंसीडर करते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है सामान्य परिस्थितियों में समस्त व्यक्तियों के कार्यों की एक रूपता को रूढ़ी कहते हैं, और ये बात किसने कहा है? तो साथियों ये बात कार्टर महोदय के द्वारा कही जा रही है। नेक्स्ट कह रहा है रूढ़ी अनवरत आदतन अभ्यास का परिणाम मात्र है, और ये बात किसने कहा है? तो ये बात पैटर्न महोदय के द्वारा कही जा रही है। नेक्स्ट कह रहा है कि सामान्य ने रूढ़ी को दो प्रकार में बांटा है। अब किस किस प्रकार में बांटा है? तो विधिक रूढ़ी के अंतर्गत बांटा है और अभिसमयात्मक रूढ़ी के अंतर्गत बांटा है। तो ये दो प्रकार की रूढ़ियां हैं, इसी रूढ़ियों के अंतर्गत इसको सामान्य महोदय के द्वारा विभाजित किया गया। नेक्स्ट कह रहा है स्थानीय रूढ़ियों को वैधता हेतु आवश्यक तत्व युक्तियुक्त युक्त युक्त होना चाहिए, मीन्स कि रीजनेबल उसमें होना चाहिए, ये नहीं कि विदाउट रीजनेबल नहीं होना चाहिए। तर्कसंगत होना चाहिए, मीन्स कि उसमें रीजनिंग लगा होना चाहिए, तर्क के साथ होना चाहिए, निश्चितता होनी चाहिए, सर्टेनिटी भी होनी चाहिए, निरंतरता भी होनी चाहिए, कंटिन्यूटी भी होनी चाहिए। और ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है साथियों? तो ये रूढ़ियों के बारे में बात कर रहा है। ये नहीं कि हमने पाँच साल किसी रूढ़ी को फॉलो किया, फिर छठे साल मैंने छोड़ दिया, सातवें साल छोड़ दिया, फिर किसी ने कह दिया तो हमने उस रूढ़ी को फॉलो कर लिया। नहीं, उसमें युक्तियुक्तता होनी चाहिए, मीन्स कि उसको रीजनेबल होना चाहिए, तर्कसंगत होना चाहिए, निश्चितता होनी चाहिए, निरंतरता होनी चाहिए। और यही चारों चीज़ आपके एग्जामिनेशन में हिट करेगा और आपसे पूछेगा कि इसमें रूढ़ी के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है और रूढ़ी के अंतर्गत किसको शामिल नहीं किया जाता है। तो इन्हीं चारों चीज़ों को आप यहाँ पे देख लेंगे और इसी चारों चीज़ों के रिगार्डिंग आप अपने आंसर को फ्रेम करेंगे जब जो आपके आंसर में ओवल भरने के लिए आएगा। तो नेक्स्ट कर रहा है रूढ़ी का समाज में वही संबंध है जो विधि का राज्य से होता है, और ये बात किसने कहा है साथियों? तो ये बात सामंड महोदय के द्वारा कहा गया। नेक्स्ट कर रहा है सामंड के लिए प्रथा का वही महत्व है जो कानून का राज्य के लिए है। किसके द्वारा? तो सामान्य महोदय के द्वारा इस प्रकार की बातों को कही जा रही है। नेक्स्ट कर रहा है रूढ़िजन्य विधि, किसकी बात कर रहा है साथियों? तो रूढ़िजन्य विधि विधि का स्रोत है क्योंकि वह वयोत्पन्न होता है केवल ऐसी रूढ़ियों से जो समाज में समतीतता काल के अनुसरण की जाती है। मीन्स की जो स्मरणतीत काल होता है, जो पुराने काल होते हैं, उसी स्मरणतीत काल को हम क्या करते हैं, याद करते हैं और उसी के हिसाब से हम अपने रूढ़ियों को हम लोग क्या करते हैं, हम अपने प्रेसिडेंट्स को फॉलो करने का प्रयास करते हैं कि हमारे बुजुर्गों के द्वारा किस प्रकार का पहले कार्य किया जाता था। नेक्स्ट की हम बात करते हैं दोस्तों, कह रहा है कोई स्थानीय रूढ़ी विधि के स्रोत के रूप में विधिमान्य है, विधिमान्य है और प्रवृत्त रहें, प्रवृत्त रहें, इसके लिए प्राचीनता के अतिरिक्त भी निम्न अपेक्षाएं पूरी की जानी चाहिए। पहला कौन सा अपेक्षाएं हैं? तो युक्त युक्तता की बात कर रहा है, मीन्स कि उसमें क्या होनी चाहिए, युक्त युक्त रीजनेबल होना चाहिए और सेकंड संविधि के अनुरूप होना चाहिए और बाय the law के अकॉर्डिंग भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि लॉ को वो क्या करे, कहीं से डेरोगेट करे, कहीं से कर्टेल करे, इस प्रकार से नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट की हम बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट में कह रहा है कि रूढ़ी विधायन से पूर्वगामी होता है। जो रूढ़ी होता है वो विधायन से पूर्वगामी होता है, अतः उसे श्रेष्ठ होता है, उससे क्या होता है, श्रेष्ठ होता है।
अतः विधायन को रूढ़ि के सिद्धांतों के अनुरूप होना चाहिए। यह सिद्धांत ऐतिहासिक विचारधारा का मूल लक्षण है। इसको क्या माना जाता है? यह जो सिद्धांत दिया गया है इसको ऐतिहासिक विचारधारा का मूल लक्षण के रूप में माना जा रहा है। नेक्स्ट कर रहा है फ्रेडरिक कार्ल वार्न सेविनी ने संप्रेषण किया है। पहला क्या किया है कि विधि के पूर्व रूढ़ि का स्थान है। दूसरा क्या है, रूढ़िगत व्यवहार के अनुकूल विधि होना चाहिए। तीसरा कह रहा है रूढ़ि विधायन से वरीयता होनी चाहिए, वरीय होनी चाहिए। इन सभी चीज़ों को आप यहाँ पे एनालिसिस कर लिए। नेक्स्ट कह रहा है रूढ़ि वास्तविक विधि का एक लक्षण है, उसकी उत्पत्ति का आधार नहीं है। और ये बात किसने कहा है साथियों? तो ये बात सेविग्नी महोदय के द्वारा ये बात आपको देखने के लिए मिल रही है। नेक्स्ट कह रहा है रूढ़ि के निम्न आवश्यक तत्व हैं। तो रूढ़ि के क्या क्या आवश्यक तत्व हैं? तो फर्स्ट, रूढ़ि निश्चित होनी चाहिए, जो भी रूढ़ि होगी साथियों वो निश्चित होनी चाहिए। सेकंड कह रहा है कि किसी रूढ़ि में स्मरणातीत काल के उपयोग किया जा रहा होगा, मीन्स कि शांतिपूर्वक उपयोग किया जा रहा होगा। जैसे कि स्मरणातीत का मतलब होता है कि 500 सालों से ये प्रथा चली आ रही है और उसी प्रथा को हम क्या कर रहे हैं, एज यूजुअल यहाँ पे हम फॉलो कर रहे हैं, तो ये इस प्रकार का स्मरणातीत होना चाहिए। नेक्स्ट कर रहा है रूढ़ि युक्त युक्त होनी चाहिए, रूढ़ि जो होनी चाहिए वो रीजनेबल होना चाहिए। और जब जब हम रूढ़ि की बात करते हैं तब तब हम रीजनेबिलिटीज की बात करते हैं, अनरीजनेबल नहीं होना चाहिए, बायस नहीं होना चाहिए। रूढ़ि में निम्न आवश्यक तत्व नहीं है, मौलिकता, रूढ़ि में किसी भी प्रकार की मौलिकता नहीं होती है। कर रहा है नैतिकता नहीं होती है। प्राचीन विधियों में नैतिकता बल के बारे में बात कर रहा है, सरकार द्वारा अनुमोदन नहीं होता है। अब सरकार थोड़े नहीं ये कहा है कि आप हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग अगर मैरिज कर रहे हैं तो आपको मेहंदी का रस्म करना है, आपको हल्दी का रस्म करना है, ये तो आप क्या हो रहा है, ये प्रथा है, ये काफ़ी पुराने समय से चली आ रही है, तो आप हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग वो सारी चीज़ों को आप कर रहे हैं, किए जा रहे हैं। सरकार ये थोड़े नहीं कहेगा कि नहीं आप हल्दी नहीं लगवाएंगे, आप मेहंदी नहीं लगवाएंगे तो क्या हो जाएगा, आपके शादी को अमान्य घोषित कर दिया जाएगा। सरकार के द्वारा इस प्रकार का कोई भी लीगल बाइंडिंग आपके ऊपर नहीं लगाया जा रहा है। नेक्स्ट कर रहा है एक रूढ़ि जिसकी प्राधिकारिता उसकी स्वीकृति तथा बाध्य होने वाले पक्षकारों के मध्य करारों में सम्मिलित किए जाने पर सशर्त धारित होता है, यह अभिसमयात्मक रूढ़ि है। इसको क्या माना जाता है? इसको अभिसमयात्मक रूढ़ि के नाम से हम लोग जानते हैं। अब बात करते हैं साथियों यहाँ पे लेजिस्लेशन की। लेजिस्लेशन का मतलब होता है विधायन। अब विधायन को हम यहाँ पे रीड आउट कर रहे हैं। फर्स्ट कर रहा है विधायन शब्द का अर्थ है विधि की प्रस्थापना या निर्माण करना, विधि का किसी भी प्रकार से प्रस्थापना करना या किसी भी प्रकार से विधि का निर्माण करना, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग विधायन कहते हैं। सेकंड कर रहा है किसी प्रकार के विधि निर्माण को विधायन कहते हैं। किस प्रकार के विधि के निर्माण को हम लोग विधायन कहते हैं? तो ये जर्मी बेंथम साहब के द्वारा इस प्रकार की बातें कर रहे हैं। नेक्स्ट कर रहा है विधान शब्द को तीन अर्थों में प्रयुक्त किया जाता है। किस तरह से प्रयुक्त किया जा सकता है? तो ये बात सामान्य महोदय के द्वारा कहा जा रहा है। नेक्स्ट कर रहा है राज्य के व्यवस्थापिक अंगों की औपचारिक घोषणा को विधायन कहते हैं। और ये कौन कर रहा है? तो ये प्रोफेसर ग्रे साहब के द्वारा ये बातें कही जा रही हैं। नेक्स्ट कह रहा है साथियों विधानमंडल द्वारा निर्मित विधि को कहा जाता है अधिनियमित विधि, इसको कहा जाता है। नेक्स्ट कह रहा है इंग्लैंड में अधिनियमित विधि को कहा जाता है, तो इंग्लैंड में जो विधि अधिनियमित होता है, जो वहाँ पे कोडिफाइड होता है, उसको हम लोग कॉमन लॉ के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट कह रहा है सामान्य ने विधान को, सामान्य ने विधान को वर्गीकृत वर्गीकृत दो दो वर्गों में किया है। कौन कौन से वर्गों में किया है? सर्वोच्च विधान में तथा अधीनस्थ विधान में। इस प्रकार के दो प्रकार के विधानों में इन्होंने क्या किया है, उसको बाइफर्केट करने का वर्क किया है। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, वह विधायन, वह विधान जिसकी उत्पत्ति राज्य की संप्रभुता शक्ति से होती है, और ये कौन सा विधान होता है साथियों, तो इसको हम लोग सर्वोच्च विधायन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट कर रहा है, भारतीय संसद द्वारा पारित अधिनियम आते हैं, तो कहाँ पे आते हैं, तो अधीनस्थ विधायन की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। और किसके द्वारा पारित किए जाते हैं साथियों, तो भारतीय संसद के द्वारा, मीन्स कि हमारे पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अगर कोई भी नियम पारित कर किए जाते हैं तो वो अधीनस्थ विधायन की श्रेणी में आते हैं। और यही क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है। नेक्स्ट कह रहा है, संसद की सर्वोच्च शक्ति के अलावा किसी अन्य प्राधिकारी द्वारा निर्मित विधि क्या होती है? निर्मित विधि है अधीनस्थ विधायन के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट कह रहा है, विधि शास्त्र चिपमैन ग्रे ने विधि शास्त्र विधायन को समाज की विधायी अंगों के औपचारिक कथन के रूप में भी क्या किया है, यहाँ पे परिभाषित करने का काम किया है। नेक्स्ट कह रहा है साथियों कि चिपमैन ग्रे ने कहा था कि विधान समाज समाज के विधायी अंगों को औपचारिक अभिव्यक्ति कथन के रूप में इसको किया गया। ये कौन कहा था? तो ये साहब चिपमैन ग्रे साहब के द्वारा ये बात कही गई थी। नीचे कह रहा है, अधिनियमों के प्रयोजनों के लिए प्रतिनिधि प्रतिनिधि निकाय प्राधिकारी प्राधिकारी को विधायी शक्तियों का प्रत्यायोजन सशर्त विधायन कहा जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे साथियों कह रहा है कि प्रत्यायोजित विधायन के निम्न तरीके हैं। अब प्रत्यायोजित विधायन के कौन कौन से निम्न तरीके यहाँ पे दिए हैं? पहले संसदीय नियंत्रण, हमारे ऊपर संसद क्या करता है, हमारे ऊपर पार्लियामेंट जो होता है एक कोडिफाइड लॉ बना करके हमारे ऊपर नियंत्रण कर लेता है, हमारे ऊपर राज करता है। सेकंड कहता है न्यायिक नियंत्रण, न्याय भी, न्यायालय भी जो होता है, न्यायालय भी हमारे ऊपर क्या करता है, हमारे ऊपर नियंत्रण रखता है। प्रत्यायोजित विधायन का प्रकाशन, ये तीनों चीज़ों के बारे में यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल रहा है। नेक्स्ट कर रहा है, जबकि प्रत्यायोजित विधायन के रजिस्ट्रीकरण की अपेक्षा नियंत्रण का तरीका नहीं है, ये एक प्रकार के नियंत्रण का तरीका नहीं हो सकता है। नेक्स्ट कर रहा है, आगमनात्मक एवं निगमनात्मक पद्धति संबंधित है, तो ये किस प्रकार से संबंधित है साथियों, तो ये जो संबंधित है यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आगे कह रहा है कि जो विधायन किसी अन्य विधायी प्राधिकारी द्वारा निरसित, निराकृत अथवा नियंत्रित किए जाने योग्य नहीं होता, वो सर्वोच्च विधायन कहलाता है। उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको सर्वोच्च विधायन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट कह रहा है, कोई ऐसा धारणा, कोई ऐसी धारणा जो यह तथ्य, जो यह तथ्य छिपाती है या छिपाने का प्रभाव रखती है कि एक विधि, एक विधि का नियम परिवर्तित हो गया है जबकि विधि का शब्द अपरिवर्तित, अपरिवर्तित हो, उसका परिवर्तन उपांतरित हो कि संज्ञापित करने वाली अभिव्यक्ति साम्य के अंतर्गत इसको क्या किया जाता है, इसको शामिल किया जाता है। नेक्स्ट साथियों कह रहा है कि विधिज्ञों की राय विधि का स्रोत नहीं है। जो विधिज्ञों की राय होती है ये किसी भी प्रकार का विधि का सोर्सेस नहीं हो रहा है। जैसे मान लीजिए कि मैं जूरिस्ट, मैं विधिज्ञ हूँ, मैं लॉ को जानता हूँ, मैं किसी भी चीज़ को बता रहा हूँ कि ये किसी भी प्रकार का लॉ का सोर्स नहीं हो सकता है, हमारे कहे हुए बात को बाइंडिंग सोर्सेज के अंतर्गत कंसीडर नहीं किया जाएगा कोर्ट ऑफ लॉ में।
विधायन के निम्न लक्षण है। विधायन के निम्न लक्षण कौन है? यह राज्य की विधायी अंग संसद या विधायिका द्वारा निर्मित होता है। सेकंड कहता है साथियों, सेकंड में हम यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। आगे साथियों कह रहा है यह विचारपूर्वक निर्मित नियमों का एक क्या होता है, एक प्रकार का यह संग्रह होता है। थर्ड कह रहा है इसमें अज्ञापक तत्व भी होना अनिवार्य होता है। नेक्स्ट कह रहा है जबकि जबकि यह अज्ञात्मक रीति से अभिकथित होता है, यह लक्षण नहीं है, इसका यह लक्षण नहीं होता है। नेक्स्ट कह रहा है सामान्य के अनुसार उच्च विधायन से अभिप्रेत है संसद द्वारा निर्मित विधि के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। नेक्स्ट कर रहा है विधि की प्रकृति जो होती है वो सार्वभौमिक होती है, भाषा की भांति यह व्यक्तियों और काल के साथ परिवर्तित होता रहता है। यह कथन सिद्धांत से संबंधित है, यह जो कथन होता है इसी सिद्धांत से संबंधित होता है। अब साथियों कुछ हमारे पास प्रेसिडेंट्स बचे हैं जो कि न्यायिक निर्णय होते हैं, जो जी जजेस जजेस के द्वारा जो जजमेंट दिए जाते हैं उसके बात कर रहा है। कह रहे हैं न्यायिक पूर्व निर्णय न्यायालय द्वारा किए गए ऐसे निर्णय हैं जिसमें विधि का कोई सिद्धांत निहित होता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन सामान्य महोदय के द्वारा कहा जाता है। नेक्स्ट कह रहा है न्यायिक पूर्व निर्णय को न्यायाधीशों द्वारा निर्मित विधि कहा जाता है, और ये बात किसने कहा है? ये बेंथम महोदय ने कहा है। नेक्स्ट कह रहा है न्यायिक पूर्व निर्णय को न्यायपालिका की विधि कहा जाता है, और ये बात किसने कहा है? तो ये बात ऑस्टिन महोदय के द्वारा कही गई है। नेक्स्ट साथियों कह रहा है पूर्ववर्ती नियमों के प्रयोजन द्वारा न्याय की तराजू संतुलन संतुलित तथा स्थिर बनी रहती है। किससे? तो जो पूर्ववर्ती निर्णय है, जो हमारे जुडिशियल डिसीजंस होते हैं, इससे हमारी तराजू संतुलित बना रहता है। कह रहा है पूर्ववर्ती न्यायिक पूर्व निर्णय न्यायालय द्वारा दिए गए ऐसे न्यायिक विनिश्चय हैं जिसके साथ कुछ प्राधिकारी जोड़े गए हैं, और ये बात कौन कर रहा है? तो ये बात साथियों कीटन महोदय के द्वारा कहा जा रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि न्यायिक पूर्व निर्णय का सिद्धांत आधारित है, तो विनिश्चयों की शुद्ध विनिश्चयों की शुद्धता की अवधारणा के ऊपर ये आधारित होता है। नेक्स्ट कह रहा है निर्णय अनुसार का सिद्धांत एक मान्य सिद्धांत है, और ये किसके द्वारा किया जाता है? तो ये इंग्लिश विधि के अंतर्गत हमको देखने के लिए मिलता है। फर्स्ट बुक ऑफ जूरिस्प्रूडेंस के लेखक कौन है साथियों? तो ये पोलक महोदय हैं, फर्स्ट बुक ऑफ जूरिस्प्रूडेंस के राइटर। नेक्स्ट कह रहा है पूर्व निर्णय को प्राधिकारी बनाने वाले न्यायिक सिद्धांतों को कहा जाता है विनिश्चय आधार का निर्णय आधार इसको कहा जाता है। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो कह रहा है कि न्यायाधीशों द्वारा किसी मामले में किसी मामले के तथ्य के आधार पर निकाला गया निर्णय ही अपवाद का विनिश्चय आधार होता है, और ये बात किसने कहा है? तो गुडहर्ट साहब के द्वारा इस प्रकार की बातों को कहा गया है। बंधनकारी प्रभाव नहीं होता है इतरोक्ति की, जो ऑबिटा डिक्टा की हम बात कर रहे हैं वो बंधन बंधनकारी प्रभाव नहीं रखता है। नेक्स्ट कह रहा है न्यायालय द्वारा न्यायालय जब अपने तर्क प्रवाह में किसी सिद्धांत को प्रतिपादित करती है जिसे वे अपने किसी विशेष निर्णय अपने किसी निर्णय विशेष का आधार मानता हो तो उसके द्वारा प्रतिपादित ऐसा सिद्धांत होता है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको इतरोक्ति या ऑबिटर डिक्टा के रूप में हम जानते हैं। ऑबिटर डिक्टा अनेक बार उद्धत हो जाने के बाद भी बंधनकारी प्रभाव रखते हैं, डॉक्टर एलन के द्वारा ये बात कही जा रही है। नेक्स्ट यहाँ पे हम ऑब्जर्व करेंगे साथियों, नेक्स्ट में कह रहा है कि घोषणात्मक सिद्धांत की, घोषणात्मक सिद्धांत की आलोचना की है तो किसने की है? तो डॉक्टर एलन साहब के द्वारा घोषणात्मक सिद्धांत की आलोचना की गई है। सृजनात्मक सिद्धांत के समर्थक कौन माने जाते हैं? तो प्रोफेसर डाइसी साहब माने जाते हैं। नेक्स्ट करा है, पूर्व निर्णय को परिमार्जिक रूप में स्वीकार करने वाला देश कौन है? अमेरिका एवं भारत है। नेक्स्ट करा है, एक पूर्व निर्णय के अंतर्गत कही गई कही गई या किया गया वह प्रत्येक वाद सम्मिलित है जो पाश्चात्य पाश्चावर्ती आचरण के लिए एक नियम प्रयुक्त करता है। और ये बात किसने कहा है? तो ये बात सामान्य महोदय के द्वारा कही जा रही है। नेक्स्ट साथियों कह रहा है कि न्यायालय संविधि में, संविधि के मृत शब्दों में जीवन फूकने का काम करता है। और ये कौन कह रहा है? ये न्यायालय के द्वारा ये बात कही जा रही है। नेक्स्ट कह रहा है कि विधि के स्रोत की विवेचना करते हुए ग्रे ने कहा है कि न्यायाधीश केवल विधि की खोज ही नहीं करते बल्कि वे विधि का निर्माण भी करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन कर रहा है, विधि वह है जिसे न्यायाधीश घोषित करते हैं। और ये बात कौन कर रहा है? ये साथियों बात प्रोफेसर ग्रे साहब के द्वारा कही जा रही है। तो साथियों यहाँ पे आप लोगों ने ऑब्जर्व किया कि जो भी क्वेश्चन बन सकते थे उन सभी क्वेश्चंस को मैं बना करके आपके सामने लेकर के आया हूँ। साथियों अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।